नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं, उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। दोस्तों, अब हम लोग आज हम लोग बात करने वाले हैं 13 सितंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है भाद्रपद का, तिथि शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी के उपरांत पूर्णिमा की आज तिथि है। शुक्रवार का दिन बन रहा है, नक्षत्र है शतभिषा, योग है धृति और करण है वाणिज। और व्रत पर्व और त्यौहार की अगर बात करते हैं तो आज पूर्णिमा की तिथि है, पूर्णिमा व्रत आज लोग कर रहे हैं। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापारिक सहयोगी और जीवन साथी के साथ कुछ वैचारिक मतभेद, कुछ तनाव की स्थिति आज जन्म ले सकती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए गणेश जी की पूजा आराधना करने के साथ साथ पक्षियों को चारा आपको जरूर देना चाहिए। निवेश से आपको दूर रहना होगा। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज स्वास्थ्य सुख में कमी होगी और श्रम बढ़ेगा, मेहनत बढ़ेगी। हनुमान जी को शुद्ध देसी घी का दीपक समर्पित करके हनुमान चालीसा, बजरंग बाण का पाठ आपको आज करना चाहिए। वाहन के प्रयोग में आप किसी भी तरीके की लापरवाही आज मत बरतिए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए मेहनत आज बहुत अधिक रहने वाली है, लाभ कम होगा। धन लाभ हेतु मछलियों को आटे की गोलियां आपको अवश्य देनी चाहिए। किसी का अपमान करने से आप बचिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए पारिवारिक व्यस्तता बढ़ेगी, तनाव रहने वाला है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान श्री भोलेनाथ पर कच्चे दूध से अगर आप उनका अभिषेक करते हैं, ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करते हुए, तो आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। बड़े बुजुर्गों की बातों को आपको अनदेखा करने से बचना होगा। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए बौद्धिक श्रम बढ़ेगा, परंतु भाग्य के साथ भाग्य आपका साथ दे जिससे आपको बहुत बड़ा लाभ मिले, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। हर प्रकार के कष्ट से मुक्ति के लिए गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ आज आपको करना चाहिए। वाद विवाद से आपको बचना होगा। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जिससे आप जिम्मेदारी को पूरा कर सकेंगे। हनुमान जी को आज आपको विशेष भोग समर्पित करना चाहिए। तो विशेष भोग के लिए हनुमान जी के लिए गुड़ और गेहूं के आटे का पुआ बना करके, ठुकवा बना करके आपको उन्हें समर्पित करना चाहिए। निवेश के लिए यह समय बहुत उचित नहीं है, उससे आपको बचना होगा। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आर्थिक संकट और खर्च के कारण संतान से संबंधित महत्वपूर्ण निर्णय लेना आपके लिए कठिन हो जाएगा। आज के दिनचर्या में तांबे के पात्र में जल लेकर के उसमें थोड़ी सी रोली और कुछ मीठा डाल करके, शहद या एक टुकड़ा गुड़ डाल करके सूर्य देवता को आप सुबह सुबह अर्घ दें। यात्रा करने से बचें, लंबी दूरी की यात्रा में कुछ क्षति की स्थिति आपके लिए दिखाई देती है।
वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी व्यापारी मित्र से शत्रुता प्रतिष्ठा के लिए चुनौती बन सकती है। घर में उत्तर पूर्व दिशा में अगर एक्वेरियम रखें, उसमें मछलियों को डाल करके अगर आप नियमित रूप से चारा खिलाते रहें तो आपके व्यापार में भी वृद्धि मिलेगी और हर प्रकार के आर्थिक संकटों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। काम में बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी मत दिखाइए, बहुत धैर्य से, बहुत इत्मीनान से जब आप निश्चिंत हो जाएं कि आपने काम बिल्कुल सही किया है तब आपको कोई भी काम आगे लेना चाहिए। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए परिश्रम से आय बढ़ेगी, धन का संग्रह होगा। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए, धैर्य का साथ आप मत छोड़िए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए नए आदेश और काम का बोझ कष्टप्रद सिद्ध हो सकता है आपके लिए। शारीरिक रूप से अक्षम व्यक्ति को आपको दान देना चाहिए। साथ ही साथ शनि भार्या स्त्रोत का पाठ करें और काम में लापरवाही न करें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आजीविका बदलने का विचार मन में आज आपके आ सकता है। नई नौकरी के लिए या कुछ नए व्यापार के लिए, नए आय के स्रोत के लिए आज आप प्रयास कर सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए और काम में आ रहे विघ्न और बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपको करना यह है कि चार, पांच दाने जो हैं आपको काली मिर्च के लेने हैं, जिनमें से चार दाने जो हैं आपको चारों दिशाओं में फेंकना है, अपने सामने, लेफ्ट, राइट और अपने पीछे, और एक दाना जो है वो आकाश की तरफ उछाल देना है। फिर आप अपने काम पर जाइए, आपको बहुत अच्छा इस उपाय से फायदा मिलेगा। तनाव लेने से आपको बचना होगा। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आपका व्यवहार क्रोध और उत्तेजना से परिपूर्ण रहने वाला है। लाल पुष्प का पौधा लगा करके उसकी सेवा करें, राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करें और किसी भी तरीके की चिंता आज आप करने से बचें। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आपको अपने दैनिक जीवन में, अपने घर में और आपकी डेली लाइफ में, डेली रूटीन में, नियमित दिनचर्या में किन बातों का खास तौर पर ध्यान रखना चाहिए। मां लक्ष्मी कहाँ रहती हैं और कहाँ नहीं रहती हैं, पहले सबसे पहले हमको ये समझना होगा। किसी भी सनातन हिंदू के परिवार में सुख शांति और लक्ष्मी का वास बहुत ही अनिवार्य बताया गया शास्त्रों में। लक्ष्मी का वास और सुख शांति दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं, यानी जिस घर में सुख शांति होगी उस घर में मां लक्ष्मी का वास भी होगा। कुछ लोग तो अपने घर में मां लक्ष्मी की कृपा बनाए रखने के लिए टोटकों का सहारा लेते हैं, उससे उनको फायदा भी होता है। आज मैं आपको बताऊं कि बताने जा रहा हूं कि किन जगहों पे मां लक्ष्मी का वास होता है और कैसे घर में किन लोगों के ऊपर मां लक्ष्मी कृपा करती हैं और कैसे घर में मां लक्ष्मी रहना पसंद करती हैं।
मधुर बोलने वाले, अपने कर्तव्य को निष्ठापूर्वक करने वाले, ईश्वर भक्त, इंद्रियों को वश में रखने वाले, व्यवहार से उदार, माता-पिता की सदैव सेवा करने वाले, क्षमाशील, दानशील, बुद्धिवान, दयावान और गुरु की सेवा करने वाले लोगों के घर में मां लक्ष्मी का वास सदैव बना रहता है। जो व्यक्ति अपने जीवन में अन्न का सम्मान करते हैं उनके घर में मां लक्ष्मी का निवास होता है। जो लोग अन्न का अनादर करते हैं या उनके घर में अन्न पैरों में बार-बार पड़ता है, उस घर में मां लक्ष्मी कभी नहीं रहती हैं। ऐसे लोगों से, ऐसे परिवार से मां लक्ष्मी रूठ जाती हैं। जिस घर में अतिथि का स्वागत बहुत अच्छे से होता, आतिथ्य जिसे कहा गया, किसी का आतिथ्य बहुत अच्छे तरीके से होता है, उस घर में लक्ष्मी निश्चित रूप से अपना स्थान बनाती हैं। ऐसे व्यक्ति जो ऐसा व्यक्ति जो झूठ नहीं बोलता, अपने विचारों से अलग दूसरों के बारे में भी सोचता है, परिवार और समाज में अन्य लोगों के प्रति प्रेम की भावना रखता है, दूसरों के दुख से दुखी होकर के उनकी सहायता करने वाले लोगों के घर में मां लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। इसके अलावा जिस घर में पशु पक्षियों का निवास होता है उस घर में भी लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। ऐसे घर में जिसमें पत्नी के लिए पति धर्म सर्वोपरि होता है, यानी जो स्त्रियां अपने पति का सम्मान करती हैं, उनकी आज्ञा का पालन करती हैं, घर में सभी को भोजन कराने के बाद स्वयं भोजन करती हैं, ऐसे घर से सदैव लक्ष्मी माता प्रसन्न रहती हैं। जिस घर की स्त्री सुंदर, हिरण के समान नेत्र वाली, पतली कमर वाली, सुंदर बालों वाली और बोलचाल में सुशील व सौम्य हो, उस घर में लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। जिस घर का मुखिया या अन्य परिजन सूर्योदय के बाद देर तक सोते रहते हैं, ऐसे घर में लक्ष्मी लंबे समय तक विराजमान नहीं रहती। साथ ही आलसी लोग, ईश्वर में विश्वास नहीं करने वाले, भ्रष्टाचारी, चोर तथा कपटी किस्म के लोगों के यहाँ भी लक्ष्मी की कृपा सदैव नहीं होती है, बहुत लंबे समय तक नहीं होती है। कभी हो सकता है कि क्षणिक उनके यहाँ प्रभाव हो जाए, लेकिन सदैव ऐसे घरों में ऐसे लोगों पर माँ लक्ष्मी कृपा नहीं करती। जिस घर में नित्य प्रति सफाई नहीं होती या जो स्त्री खुद साफ सुथरी नहीं रहती, ऐसे घर में लक्ष्मी का वास नहीं होता। यदि किसी घर की स्त्री दिन के समय सोती रहती है और सास ससुर का अनादर अपमान करती है, उस घर में लक्ष्मी का निवास कभी नहीं होता। ऐसे घर में लक्ष्मी कम समय के लिए ठहरती है, जहां सुबह और शाम ईश्वर की उपासना नहीं होती। जिस घर में छोटी-छोटी बातों को लेकर के कलह का वातावरण बना रहता है, ऐसे पति या ऐसे सास ससुर जो बात-बात पर अपनी बहू को, अपनी पत्नी का अपमान बार-बार करते हो, उनके साथ भी माँ लक्ष्मी की कृपा कभी नहीं होती। ऐसे परिवार में जो है दरिद्रता का वातावरण बना रहता है। जिन महिलाओं के साथ घर में कठोर व्यवहार होता हो, नौकरानी जैसा व्यवहार होता हो, ऐसे घर से लक्ष्मी दूर रहती हैं। साथ ही ऐसे घर जिसमें लक्ष्मी स्त्रोत का पाठ ना होता हो, धन का अपव्यय होता हो, उन घर के लोगों को लक्ष्मी का सुख कभी भी प्राप्त नहीं हो पाता।
जिस घर के सदस्य मांस मदिरा का सेवन करते हों उस घर से लक्ष्मी दूर चली जाती हैं। शास्त्रों में भी कहा गया कि मांसाहारी लोगों के घर में लक्ष्मी का वास नहीं होता। जो महिलाएं अपने घर में पूजा का स्थान नहीं रखती उनके घर से लक्ष्मी दूरी बना लेती हैं और वो हमेशा कर्ज में डूबे रहते हैं। तो आप लोगों को ये ध्यान देना चाहिए, ये सारी शास्त्रीय बातें हैं, इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो हम लोगों ने अपनी तरफ से जोड़ा हो। जो भी शास्त्र में लिखा वो आपको एज इट इज़ बता दिया। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि किन-किन चीज़ों को शास्त्रों में बताया गया, आपको उसका पालन करने का प्रयास करना चाहिए। और लक्ष्मी का अनादर अपमान करने वाली जो चीज़ें हैं, जो कृत्य हैं, जो व्यवहार है, उनको आपको प्रैक्टिस में नहीं लाना चाहिए। अपनी अगर वैसी कोई आदतें हैं मांस मदिरा की तो उसको आपको छोड़ना चाहिए। अगर बात-बात पर घर की महिलाओं के साथ, स्त्रियों के साथ झगड़े और क्रोध की स्थिति है तो उसको भी आपको प्रयास करके अपनी आदत में बदलाव ला करके सुधारना चाहिए। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे आवश्यक उपाय और शास्त्रीय जानकारियां, जरूरी टोटके जो आपको मेरे YouTube चैनल से प्राप्त होते हैं, ये निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल vaibhava1। जय माँ लक्ष्मी।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।